हाल ही में जी बीस शिखर सम्मेलन जी बीस समिट 2023 का समापन हुआ। इसका आयोजन दिल्ली में 9 से 10 सितंबर के बीच किया गया था। इस दौरान दुनिया भर के कुल 29 देशों का प्रमुखों ने शिरकत की थी, जिसमें तुर्की टर्की के राष्ट्रपति Recep Tayyip Erdogan Recep Tayyip Erdogan भी शामिल थे। हालाँकि उन्होंने भारत की उस घोषणा का विरोध किया है, जिसमें भारत, सऊदी अरब और यूरोपीय संघ के नेताओं ने मिलकर Bharat Middle East Europe corridor पर सहमति बनाई है, जो दक्षिण एशिया को यूरोप से जोड़ेगा और तुर्की को बाईपास करेगा। तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तय्यिप एर्दोगन ने सोमवार 11 सितंबर को Bharat Middle East Europe corridor पर बयान देते हुए कहा कि तुर्की के बिना कोई कॉरिडोर नहीं हो सकता है। तुर्की एक महत्वपूर्ण उत्पादन और व्यापार का आधार है। पूर्व से पश्चिम तक यातायात के लिए सबसे सुविधाजनक लाइन तुर्की से होकर गुजरती है। Bharat Middle East Europe economic corridor IMEC एक ट्रांसपोर्ट लिंक प्रोजेक्ट है। इसका मकसद रेलवे लाइन और शिपिंग पोर्ट को एक साथ जोड़ना है। ये लाइन संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, जॉर्डन और इसराइल से होकर गुजरेगी और फिर ग्रीस और यूरोप तक पहुंचेगी। IMEC के एक समझौता ज्ञापन पर यूरोपीय संघ, भारत, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, अमेरिका और दूसरे जी बीस भागीदारों ने हस्ताक्षर भी किया है। इस प्रोजेक्ट का मुख्य उद्देश्य है जिसमें शिपिंग टाइम को 40 फीसदी कर सके। इस तरह से अन्य लागतों और ईंधन के इस्तेमाल पर खर्च होने वाले पैसों को बचाया जा सके। हालाँकि इस प्रोजेक्ट में तुर्की को शामिल नहीं किया गया है। वहीं तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोगन ने पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा कि उन्हें पता है कि कई देश बिजनेस कॉरिडोर बनाकर अपने प्रभाव क्षेत्र का विस्तार करने की कोशिश कर रहे हैं। हालाँकि एक तरह जहां Turkiye Bharat Middle East Europe economic corridor का विरोध कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ तुर्की इराक विकास सड़क परियोजना का समर्थन कर रहा है, जिसका उद्देश्य संयुक्त अरब अमीरात में बंदरगाहों के माध्यम से रेलवे और राजमार्ग के माध्यम से खाड़ी देश कतर और इराक को तुर्की और यूरोप से जोड़ना है। एर्दोगन ने कहा कि विशेष रूप से यूएई के राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद ने शनिवार को इस मुद्दे पर बहुत अधिक दृढ़ सुझाव दिया। तुर्की के राष्ट्रपति ने अमीराती नेता के हवाले से कहा कि इस मामले को लंबा न खींचें, हमें सात दिनों में बातचीत खत्म कर देनी चाहिए। दिल्ली में हुए जी बीस शिखर सम्मेलन में भारत मध्य पूर्व यूरोप कॉरिडोर IMEC की घोषणा को लेकर चीनी चर्चा हो रही है। शंघाई स्थित समाचार साइट गुचा सीएन ने वन बेल्ट वन रोड पहल के खिलाफ IMEC को एक कंपटीशन के तौर पर माना है। उन्होंने IMEC को एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट बताते हुए कहा कि वेस्टर्न देश साफ तौर से चीन की बेल्ट एंड रोड को चुनौती देने की कोशिश कर रहे हैं।